इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि चार पिलर्स जो हैं, जिन्हें मैं चार पिलर्स बोलता हूं for EDA analysis, exploratory data analysis के, वो कौन कौन से हैं और हमने अब तक क्या क्या पढ़ लिया हुआ है। Let's move into our screen. यहाँ पे हम EDA के पिलर्स देखने वाले हैं। ED, अच्छा भाई इसी को भी अभी मसले में आना था। EDA के पिलर्स, डेटा हमारे पास सेंटर में है, जो डेटा आ गया वो प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, what ever it is. अब डेटा से अगली बातें हैं, सैम्पलिंग थी डेटा को लाने तक, ठीक है। अब डेटा से अगली बातें हैं, एक हम ऊपर को जाएंगे, एक नीचे को, एक राइट, एक लेफ्ट। मैं लेफ्ट से स्टार्ट करता हूँ हमेशा, बल्कि राइट से, सॉरी दाएं हाथ से स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले आप देखेंगे कंपोजिशन, ठीक है, फिर आप देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन, फिर आप देखेंगे रिलेशनशिप। मेरा ना, अच्छा मेरे को भी तरीका है, यहाँ पे मैं टाइप ही कर देता हूँ रिलेशनशिप, और यहाँ पे आप देखेंगे कंपैरिजन। ठीक हो गया। ये चार पॉइंट्स अगर आपको क्लियर हो जाएं, सो बिलीव मी आपके लिए एक्सप्लोरेटरी data analysis आसान तरीन हो जाता है। जिन लोगों को ये क्लियर नहीं होते उन लोगों के साथ फिर प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं, उन्हें समझ नहीं आती कि क्या करना है, ठीक है। सो अब आपके पास ये चार पॉइंट्स क्लियर हैं, कंपैरिजन हो गया, कंपोजिशन हो गया, रिलेशनशिप हो गया और डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। इसको मैं बोलता हूं CD और CR, ठीक है। और इसको मैंने याद किया था CDCR, simply comparison, sorry composition, distribution, comparison and relationship, CDCR, right left ऊपर नीचे, दाएं बाएं ऊपर नीचे। So this is how you can actually remember these things. और इनको समझ के अगर आप CDCR को समझ जाते हैं ना, सो आपके लिए सारे का सारा EDA analysis easy हो जाएगा। अब आप खुद सोचें, ज़रा माइंड दौड़ाएं, जब पाइथन के अंदर आप डिफरेंट किस्म की कमांड्स को चूज़ करके रन कर रहे थे, जो इन्फो की कमांड थी, शेप की कमांड थी, वो सारी की सारी कंपोजिशन पे थी। डेटा टाइप कौन सी है, कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन से पहलू आपने देखने हैं, वो सारा कुछ यहाँ पे था कंपोजिशन पे। फिर इसी के अंदर आपके पास एनोमलीज भी थी, यानी कि मिसिंग वैल्यूज़ कितनी आ रही हैं, मिसिंग वैल्यूज़ को कैसे इंप्यूट करना है, कंपोजिशन के अंदर ही थी, ठीक है। जब वो सारा कुछ आप कर लेते हैं, फिर आप चलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, कौन सी डिस्ट्रीब्यूशन है, कौन सी नहीं है। इस पे डिपेंड करता है कंपैरिजन के लिए टेस्ट कौन सा यूज़ करना है और रिलेशनशिप के लिए कौन सा करना है। And this is how you move around the curve, ठीक है। सो यहां से आप इधर को जाते हैं, फिर आप दोनों साइडों पे मूव करते हैं, and this is how you can actually see कि आपके डेटा का EDA analysis कैसे हो सकता है, ठीक है जी। यहां तक आपको क्लियर हो गया।
ओके, होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। और इंशाल्लाह ये जितने भी लेक्चर्स हैं, मैं आपको पहले बता देता हूँ कि statistics की जो बुक है वो तकरीबन मेरी कंप्लीट होने वाली है विद इन फ्यू डेज़, एक वीक के अंदर अंदर फिर उसको प्रूफ रीड किया जाएगा और उस बुक के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें ऐड होंगी। सो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। और वो बुक को 600 पेजों वाली नहीं है, मैक्सिमम वो मैं 100 120 पेजेस तक रखूँगा, इससे ज़्यादा नहीं। और वो टोटली फ्री में आपके पास अवेलेबल होगी। Reason to do that is कि यार आप लोग स्टैट पे ज़्यादा जोर अभी से दे लें तो बेहतर है, ताकि आपको समझ आएगी। अब आप खुद सोचें, अगर आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का ना पता होता तो आज टेस्ट नहीं थे समझ आने, होमोजेनिटी का ना पता होता तो टेस्ट नहीं से समझ आने, कैटेगोरिकल न्यूमेरिकल डेटा का फ़र्क ना पता होता तो आपको पता नहीं था चलना कौन सा टेस्ट कब लगना है। ठीक है, नाम है ना टेस्टों के, वही याद करने, बाकी अजम्पशंस तो आपको पता है। अब आहिस्ता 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 आप देखेंगे कि कंपोजिशन से डिस्ट्रीब्यूशन से कंपैरिजन और रिलेशनशिप के इर्द गिर्द आपका सारा डेटा घूमता है और इसी को data analysis बोलते हैं। और data analysis डिफरेंट किस्म का आप इसी तरीके से कर सकते हैं। statistics से थोड़ा सा आगे machine learning है। अगर आप इससे इनपुट लेके दूसरी चीज़ों को प्रेडिक्ट करने लग जाएंगे, यानी कि इन रिजल्ट्स की बेस पे किसी और को प्रेडिक्ट करेंगे, वो इन्फ्रेंशियल होगा और उसी इन्फ्रेंशियल statistics को बेसिकली machine learning कहा जाता है। थोड़ा सा एडवांस लेवल होगा, we will see those levels as well. और ये कंपोजिशन से डिस्ट्रीब्यूशन, कंपैरिजन एंड रिलेशनशिप, इसमें यूनिवेरिएट भी होता है यानी कि एक वेरिएबल का, बाई वेरिएट भी है यानी कि दो वेरिएबल्स का, फिर मल्टी वेरिएट statistics भी आती है यानी कि मल्टीपल वेरिएबल्स का। तो इंशाल्लाह हम आहिस्ता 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 ये सारे स्टेप्स जो हैं वो करते जाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ do it, subscribe नहीं किया चैनल तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और अपना ख्याल रखें।